सब्सक्राइब करें मेरे चानल माई डी आई वाई हब को और मेरे लेटेस्ट वीडियो अपडेट्स के लिए इस बेल आइकन पे क्लिक करें हाई गाईज वेल्कम बाक टो माई चानल आज के वीडियो में मैं बताऊंगी कि कैसे आप घर पे नमक से स्क्रब बना सकते हैं नमफ बहुत ही अच्छा होता है स्किन के लिए ये आपके स्किन को डीप ख्लेंज करता है चेहरे का ओयल बैलन्स मेंटेन करता है और बैक्टेरियल इंफेक्शन को भी प्रिवेंट करता है जिससे आगे जाके आपको पिम्पल्स या आखने हो सकते हैं साथी साथ ये blackheads और whiteheads को treat करता है और आपके skin को instantly glowing और soft बनाता है इस scrub को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने regular table salt लिया है अगर आपके पास sea salt है तो आप वो use करें नमक से आपके skin को एक relaxing effect मिलता है और skin से सारी गंदगी और toxins भी निकल जाती है इसी वज़े से आजकल bath salts बहुत common हो गये हैं जो पूरी शरीर की गंदगी को निकाल देता है और skin को healthy और glowing बनाता है next मैंने लिया है शेहद, शेहद skin को nourish करता है और ये भी anti-inflammatory होता है nature में तो salt के साथ इसका combination skin को बहुत अच्छा सा एक instant glow देता है अगला मैं यूज कर रही हूँ यहां पर vitamin E का A capsule vitamin E oil again skin को बहुत अच्छे से moisturize करता है बट अगर आपकी skin जादा oil है तो आप इसे skip कर सकते हैं अब आईए देखते हैं salt scrub को बनाना कैसे हैं सबसे पहले मैंने ले लिया है दो छोटे चमच के करीब नमक और इसके बाद मैं डालूँगी आधा छोटा चमच शेहद इसमें और अच्छे से मिला लेंगे हम दोनों चीजों को अब मैं इसमें से एक vitamin E capsule लूँगी और oil extract करके scrub में डाल दूँगी इस scrub को बनाने के लिए बस हमें तीन ingredients की जरुवत है सारे चीजों को एक final mix दे और आपका salt scrub बनके बिल्कुल तयार है मैं अपने हाथ पे demonstrate कर रही हूँ यहां कि कैसे आपको scrub को अपनी face or neck पे apply करना है circular motions पे apply करें अगर आप चाहे तो थोड़ा सा पानी से damp कर सकते अपने चेहरे को scrub apply करने से पहले और दो से तीन मिनिट तक circular motions में उपर की तरफ मसाज करें अच्छे से और उसके बाद 5 मिट ऐसे ही छोड़े फिर आप अपने चेहरे को गुनगुने पानी से धो सकते हैं best results के लिए week में दो बार apply करें तो आज के लिए इतना ही thank you so much for watching guys अगर आपको मेरे videos अच्छे लगते हैं please इन्हें like और share करें और मेरे चानल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूले bye guys